जहिंद मेरे प्यारे साथियों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा हिंदी पद्य पर आधारित बहुविकल्पी प्रस्न देखे यहां से टोटल पांच नंबर का क्वेस्टन आएगा बहुविकल्पी प्रस्न आएगा ठीक है जो बहुविकल्पी के रूप में होगा और हाँ साथ में चाहते हैं आपका 90% से 95% रिजल्ट बने तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके चैनल से जोड़ जाएए क्योंकि इस चैनल पर सभी सब्जेक्टों के most important question कराया जा रहा है बोड एक्जाम से related घर बैठे या आप बोड एक्जाम की बहतर त्यारी कर सकते ह नहीं आपको इधर उदर भटकने के जरूरत नहीं है चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए और इस चैनल से जोड़ जाएए फायदा आपको यह नहाला है चैनल को सब्सक्राइब कि रहेंगे तो नोटिफिकेशन आपके पास तुरन जाएगा घर बैठे आप वीडियो को व सब्सक्राइब कराने वाला हूं पचीसों को आप ध्यान दे लिए ठीक हो सकता है इसी में से आपके बोड़ एक्जाम में पूछ ले ओके और अपने नोट बूक में इसको लिखिएगा जरू चलिए निम्न में से रीतिकाल की कलावधी है कलावधी या समय सीमा बोल दे तो यहां पर आपसन है मेरा 1643 से ठारसुतिरालीस श्वी तक 1343 से 163 तक 743 श्वी से 1343 श्वी तक और ठारसुतिरालीस श्वी से आज तक एक अपने वीडियो इसके पहले वाला देखा है हिंदी पध्य वाला लेखा का उनकी रचनाय इंपोर्टेंट यूग के बारे मैंने वह बताया है तो कमेंड मुद्य बताए क्वां सा आपसन सही है फिलाल में साथ में एंसवर कराते चल रहा हूं इसका पहला अंसवर सही है अदूर की समय अवद्हिए समय की बात कर रहा है तो आधुनी काल की समय सीमा क्या है अगला प्रगदिवादी युक की समय सीमा क्या है या समय अवधी क्या है यह सब मैंने पहले वाले वीडियों बताया है अगर आपने नहीं देखा है तो बहुत मिश्टेक करके आया हो वो देख के आया होते तो आप खुद जबाब दे लेते इसका ठीक है तो चलो देख लेते हैं प्रगदिवादी युक की समय अवधी है तो प्रगदिवादी युक की समय अवधी जो है 1936-1943 तक यह क्या है प् इसको आप नोट करते चलिएगा अपने नोट बुक में ठीक है तो देखिए दोस्तों इसका जो राइट एंसर हो जाएगा 1943 इसवी से 1933 तक ओके यह क्या प्रियोगवादी युक की कलावधी ठीक है उसके बाते है प्रगद वाध यूग संवतों जो क्रेशन बंदा जिवीदी यूग की कलावधी यह सब यूग की अंतर गहते हैं दोस्तों आदूनी tutte Kay की परयोग वादी यूग यूग दिवेधी यूग चलते हैं विकलप हम नहीं पढ़ेंगे हैं इसका आपको बताते चलते हैं तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा 1900 से 1918 ठीक है इस्वी तक दिवेदी युक की जो कलावद ही है 1921 से लेकर 1928 इस्वी तक यह है ठीक है और नेक्स्ट क्वेस्चन है तीसरा सब्तक का प्रकासित हुआ तो 1969 इस्वी में तीसरा सब्तक प्रकासित हुआ था काफी important question है तो दिवेदी युक के प्रसिद कभी मैतली सरान गुप्त जी है ठीक है question number eight है साकेत महाकाव की रचना किसने की देखिए अब रचना पर आ गए किसके रचना कार कौन है साकेत मैंने आपको पहले वाले वीडियों बताया हिंदी पर्द्य में जब लेखक और लेखक रचनायक बारें बता रहा था तो हां मैंने बताया कि साकेत तो साकेत के लेखक कौन है मैं अथली सरण गुप्त जी है ठीक है इसका राइट एंसर हो जाएगा मैं आपसर नंबर ए ओके चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेस्टन की तरब अब देखें दोस्तों क्वेस्टन नंबर 9 निमन में से रीत काल की मुख प्रवितियां विशेष्टाएं कौन से हैं प्रवितियां पूछे या विशेष्टाएं पूछे तो आपको क्या देखें यहां बोला है रीत काल की मुख प्रवितियां या उनकी विशेष्टा क्य है रीतिकाल की तो सिंगार रस کی प्रधानता और काब में कच्छा पच्छी प्रधानता है काव में कच्छा पच्छी की प्रधानता है ओके जरूरी नहीं कि धोनों आप्स काल की प्रभित्ति या विशेषता है सिंगातरकी प्रदान नमें से आधूनिक काल की विशेषता कौन सी है अब आधूनिक काल की विशेषता के इसमें थे जीवन के अर्थार्थ की प्रधानता और थेल्था आपसान नंबर गार इसका सही हो जाएगा दोनो Other अधोनी काल की निसेशता क्या था जीवन के अलें परण ता ओके इसे नमरधिक प्रण को अंकिस नाम से जाना जाता यह भी मैंने आपको बनाया हूँ ताकि जो उसमें छूट गया हूँ इसमें आप देख लेजे ठीक है तो बने रहेगा मेरे साथ निम्ल में से रीतिकाल को अन किस नाम से जाना जाता है रीतिकाल को बता दू दोस्तो अलंकृत काल और श्रिंगार काल इन दोनों के नाम से जाना जाते हैं ठीक है इन दोनों इनका नाम है रीतिकाल का वारतिंद युग किस काल के अंतरगत आता है भारतिंद मैंने आपको बताया इसके पहले वीडियो में आपने देखा होगा तो बता लेंगे क्यों चले कमेंट कर बताये're चले मैं ठीक करता हूं आप मिला लिज़ेगा आपने सरी कमेंट किया था या नहीं तो यह अधुर्णी काल के अंतरगत आता है ठीक है अब हम देखें क्वेस्टर नमबर 13 तुमार थार्टीन है हमारा चायावादी यूग के प्रमुख लेखक है तो चायावादी यूग के र जो उसमें चूट गया है वह सब इसमें करया जा रहे हैं उससे रिलेटेटर कराया जा रहे हैं जैसे कि आपके बोर्ड एक्जाम में आने के समझाऊना जिसकी है वह इस तरीकी क्यों भी करै जाए ठीक है इसलिए वीडियो को सभी वाज करेंगे तो आप आछे से द्यारी प्रगतिवादी युक की दो विशेषता हैं कौन सी हैं क्वेस्टन नमबर 14 हैं सांदर भावना करुडर था नैरास की भावना ठीक है मानावता प्रवित्ती विद्रहयं क्रांति की भावना तो देखें इसमें गह और गह दोनों आपसंस आई हैं इसलिए मैं सौर्टकट में करा दे रहा हो सकता जब वहां पर एक्जाम में पूछेगा तो कोई एक ही आपसं देगा तो याद रखेगा प्रगतिवादी युक की विशेषता इन दोनों को तयार कर लिजेगा मानावाती प्रवित्ती है मानावता वादी है और विद्रोह एवं क्रांति की भावना है अब हम देखते हैं क्वेस्टन नमर फेप्टिन को निम्नमिसी छायावाद की दो विशेषता की बात किया गया है तो मुक्त प्रकृति चित्रनी नहीं है कवीता में हाश और व्यंग के पूट का समावेस यह भी नहीं है इसका राइट एंसर हो जाए गह और गह स्रिंगार उन प्रेमवादना प्रकृति का समानी करण ठिक है प्रकृति का मानुवी करण यह दोनों हैं च्रेवादी की विशेषता नमर शिक्सTS है आपका नई कवीता की या नई कवीता युग की प्रमुग विशेषता कौन शी है इसको भी आप अच्छे से त्यार कर लिए जीक्ता की प्रदानता बढ़तेंहें हम नेक्स्ट क्वेशन की तरफ है अब 되게 स्थे से मुखतक काव के कभी हैं मुकठक काव के कवी हैं मैंने बताया आपको इसके पहले वाले वीडियो मैंने आपको बताया था फिलाल आपको यादो तो comment करें नहीं यादे तुम्हें बता दे रहा हूं ठीक है तो विहारी जी है मुक्तक काव के कभी कौन है विहारी जी क्वेस्टन नमर 18 है निम्न में से प्रयोगवात की दो प्रमुक विसेस्था की गई आप ठीक है तो प्रयोगवात में गोर वैक्तिकता की बात की गई है या थार्द वादित इसका कर अख दोनों विसेस्था है ठीक है चलो बढ़ते है नेक्स्ट पर 19 नाइनटीन कुम्कुम किस विधा की रचना है कुम कुम तो वो है कवीता संग्रा की क्वेस्चन नमर्ट 20 है पलास वन के रचनाकार कौन है तो पलास वन के रचनाकार जी यह है नरेंदर सर्माजी ठीक है क्वेस्चन नमर्ट 21 है रेति गरंथ कितने रूपों में मिलते हैं दो रूपों में ठीक है रीत गरंथ कितने रूपों मिलते हैं दो रूपों में बाईसमा नमबर क्वेशन है अदभूत आलाप के कवी हैं अदभूत आलाप तो इनके कवी हैं जो महावीर प्रशाद जुएदी जी ओके चलो नेक्स्ट क्वेशन लेते हैं हमें आप संसे हैं ललीत ललाम के रचाइता हैं मती राम जी यामा के रचाइता का नाम लिखिए तो सुबध्रा कुमारी चौहान जी इनकी लेखक है यामा के तो यह रहे कुछ इंपर्टन ऐसे आपके बोर्ड एकजाम में क्वेस्टन आएंगी हिन्दी पद यह से अब को तयार सभी कुछ करना पड़ेगा जो जो मैं तयार करा रहा हूं ठीक है आपको इधर उदर कहीं भटकने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी घर बैठे आपको समल लो एक एक टॉप आपको सब कुछ मिल जाएगा सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है ज्यादा कुछ रही करना ठीक है अभी चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ना मत भूलेगा चले हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट मोस्ट इंपर्टन टॉपिक क के साथ तब तक के लिए बाय बाय जैंद जय भारत